देखो, अगर आपका न्यूमेरिकल वाला exam है और आपने पूरे साल तैयारी नहीं करी तो ऐसे में आप न्यूमेरिकल के पीछे भागो ही मत। बस एक काम कर लेना, जो आपका क्वेश्चन बैंक है उसके लास्ट में या हर चैप्टर में जो न्यूमेरिकल्स दिए हुए हैं वो न्यूमेरिकल्स आपको रीड आउट करने हैं। कोई भी एग्जामिनर क्वेश्चंस को, लॉन्ग क्वेश्चंस को सारा नहीं पढ़ता, वो केवल प्रेजेंटेशन देखता है, स्टार्टिंग देखता है, बीच में जो हेडिंग्स आपने डाले हैं वो पढ़ लेता है। स्टूडेंट्स, exam टाइम चल रहा है और ऐसे में मैं एक कॉमेंट सबसे ज्यादा पढ़ रहा हूँ कि सर मैंने कोई पढ़ाई नहीं की। कुछ तो ये बोल रहे हैं कि मुझे तो अब तक डेट शीट का भी नहीं पता है, और कुछ ये कह रहे हैं कि सर मुझे तो सॉरी चैप्टर का भी नहीं पता है, और कल मेरा exam है, परसों मेरा exam है, नरसों मेरा exam है। मतलब अगर आपका कल exam है तब आप क्या करें, कोई तैयारी नहीं की है, exam से एक दिन पहले इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना। जी हाँ दोस्तों, आप exam से एक दिन पहली तैयारी पर भी पास कर सकते हैं। हाँ, टॉप नहीं कर सकते, ये बात तो फैक्ट है कि आप मेरिट में नहीं आ सकते, टॉप नहीं कर सकते, लेकिन इजीली पास हो सकते हो। अगर आपने पूरे साल कोई तैयारी नहीं की है, आपने कोई कोचिंग वगैरह भी ज्वाइन नहीं किया, आप कॉलेज नहीं गए, लेकिन हाँ आप पढ़ाई के टच में पहले रहे हो, बाय किसी रीज़न की वजह से आप जॉब करते हो या आप कोई कोर्स कर रहे हो, आपने तैयारी नहीं की है, अब आपका बस एक दिन है आपके पास या दो दिन है या थ्री तीन दिन है आपके पास, उस बीच आप मार्क्स की अर्निंग बहुत बढ़िया तरीके से बताने वाला हूँ। सिंपल तरीका बताऊंगा जिसमें आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं देखता हूँ कि पैनिक हो जाते हैं जब नेक्स्ट डे exam होता है और हम अपने फ्रेंड सर्कल में बात करते हैं कि यार तेरी तैयारी तो अच्छी हो चुकी है, मेरी तैयारी नहीं हुई है। जब वो सामने वाला बताते हैं कि हाँ मैंने ये पढ़ लिया वो पढ़ लिया, और हमें लगता है कि यार अब तो मैं गया। देखो मैं एक बात फैक्ट बताता हूँ आपको, अभी मैं एक वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें मैं बताऊँगा, दिखाऊंगा अभी वीडियो में कि यूनिवर्सिटीज़ की कॉपी कैसे चेकिंग होती है। मेरे पास वो एक्सपीरियंस है क्योंकि मैं टीचिंग कर चुका हूँ, मैं कॉपी चेकिंग कर चुका हूँ, तो वो सब चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। टेंशन मतलब सबसे पहली चीज़ है कि हमें कुछ चीज़ें ध्यान देनी है और फोकस करना है। आप एक दिन की तैयारी में भी exams को पास आउट कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, that is for you only, क्योंकि आप हमारे फॉलोवर्स हैं, हमारे स्टूडेंट हैं, तो आपके लिए तो बनता है। दो चीज़ें हैं, देखो अगर आपको स्टडी करनी है तो स्टडी में दो फैक्टर आते हैं। नंबर पहली चीज़ आती है जिसमें आप रट्टाफिकेशन कर लेते हो, ठीक है, और वो भी आपके पास दो चीज़ें होती हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं। ये बिल्कुल भी नहीं करना है, हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। हो सकता है कि आप लोग ये तैयारी कर रहे हो कि किसी टीचर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाए, कोई फ्रेंड के पास जाके इंपॉर्टेंट्स मिल जाए, या मार्केट से क्वेश्चन बैंक परचेज करके उसका रट्टाफिकेशन शुरू कर दूं। एक दिन में कितना कर पाओगे? ज़्यादा ज़्यादा चार पाँच दस क्वेश्चन कर पाओगे। सोचो अगर वो नहीं आए तो क्या होगा। उसका एक सिंपल तरीका बताता हूँ जिसमें जैसा मैं किया करता था, that time I was in a BCom में जॉब करता था, फुल डे की जॉब, और उसके साथ स्टडी करना was a big deal for me. अब ऐसे में मैं क्या कर लेता, मैं केवल जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ मैं इसको फॉलो करता था एंड मैं अच्छे नंबर लेके आ जाता था। मैंने एक चीज़ स्टार्टिंग में बोली वीडियो के, हाँ आपका पढ़ाई में मन होना चाहिए, वो बहुत बड़ी चीज़ है। अगर मन नहीं है तो आप एक दिन में क्या तो साल दो दो तब भी कुछ नहीं कर पाओगे। मेन चीज़ है आपकी रीडिंग। देखो एक रीडिंग से आप सब कुछ कर सकते हो।
आप कभी मंदिर, मस्जिद कहीं पे भी जाते हो, मैं एग्जांपल दूंगा टेम्पल का, क्योंकि मैं मंदिर जाता हूँ। आप मंदिर जाते हो डेली, आप वहाँ पे हनुमान चालीसा, शिव चालीसा, दुर्गा चालीसा, अगर कोई चालीसा पढ़ते हो, आपने कभी ट्राई किया कि आपने उसे याद करने की कोशिश नहीं की? आप मंदिर जाते हो, बुक उठाते हो, चालीसा पढ़ते हो, आ जाते हो। लेकिन हम जब देखते हैं कुछ टाइम बाद हमें वो याद हो जाती है अपने आप ही। वो क्या है? वो है रीडिंग सेंस। यही चीज आपको मैं कहना चाहता हूं, हमें सिंपली टारगेट करना है लॉन्ग क्वेश्चंस को, हमें शॉर्ट की तरफ ध्यान नहीं देना। बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो लॉन्ग से बन जाते हैं। हमें क्या करना है, आपके पास देखो बुक लेने की कोई जरूरत नहीं है, एक दिन में आप बुक मत खरीदना ना कोई, अगर आपके पास बुक है तो उसे उठाना भी मत, क्योंकि एक दिन की तैयारी में आप बुक का यूज कर ही नहीं सकते। क्वेश्चन बैंक कोई भी अच्छा सा जो आपको लगे वो आप ले लो। क्वेश्चन बैंक ऐसा लेना जिसमें चैप्टर वाइज हो। एक चैप्टर आपने पिक किया, उस चैप्टर का जो पहला क्वेश्चन है स्टार्टिंग का, जिसमें बेसिक्स होता है, जैसे डेफिनेशंस, मेरिट, डिमेरिट्स, कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, लिमिटेशंस, ये सारी चीजें आपको उसे रीड आउट कर देना है। एक बार, दो बार, तीन बार रीडिंग करें और रीडिंग करें, याद रखना मन बना के। ये नहीं है कि आप रीडिंग कर रहे हो लेकिन आपका ध्यान कहीं और है, कोई फायदा नहीं। इतना मैं करता था। बस आपको आधा दिन रीडिंग करनी है इन सारे लॉन्ग क्वेश्चंस की, नॉट शॉर्ट, लॉन्ग क्वेश्चंस की। जब आप रीडिंग करोगे तो बहुत बार आपको ऐसा लगेगा कि इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन तो ये आ रहा है, तो वो निकल जाते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। रीडिंग अगर आपकी अच्छे से आप कर लेते हो और आपके पास फिर भी थोड़ा टाइम बचता है, तो जो हेडिंग्स होते हैं उन हेडिंग्स को आप सिंपली पढ़िए, याद करिए, लिख कर देखिए। हेडिंग्स आपकी हेल्प करेंगे क्योंकि वो शॉर्ट क्वेश्चंस में आ सकते हैं, वेरी शॉर्ट्स में आ सकते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, ठीक है। तो मेन चीज़ क्या है, लॉन्ग क्वेश्चंस की रीडिंग करना, इतना ध्यान रखें। नंबर चीज़ें, कुछ और चीज़ें आपको समझने की जरूरत है। जैसे मैंने कहा कि क्वेश्चन बैंक का यूज़ करना न्यूमेरिकल्स के लिए। देखो अगर आपका न्यूमेरिकल वाला exam है और आपने पूरे साल तैयारी नहीं करी तो ऐसे में आप न्यूमेरिकल के पीछे भागो ही मत। बस एक काम कर लेना, जो आपका क्वेश्चन बैंक है उसके लास्ट में या हर चैप्टर में जो न्यूमेरिकल्स दिए हुए हैं वो न्यूमेरिकल्स आपको रीड आउट करने हैं। समझ में आ गई बात? उन्हें समझना है कैसे कैसे हुआ हुआ है, फॉर्मूले को समझना है, फॉर्मूले आपकी हेल्प कर सकते हैं उस तरह के और क्वेश्चंस में। अकाउंट्स में एक अच्छी बात होती है कि न्यूमेरिकल अटेम्प्ट करने का भी मार्क्स मिलता है, जो आपकी बहुत हेल्प करेगा। लॉन्ग क्वेश्चंस को रीडिंग करना है ध्यान से, शॉर्ट क्वेश्चन के पीछे मत भागना क्योंकि एक दिन में क्या ही कर पाओगे। लेकिन जो बेस्ट है वो ये है कि लॉन्ग क्वेश्चन अगर आपने रीड कर लिए तो अगर कोई शॉर्ट्स आ गया तो आप उस पर लिख दोगे, ठीक है ना, छोड़ के तो नहीं आओगे ना। मेन चीज यही है, क्योंकि भाई जो चेकिंग का स्टैंडर्ड है ना यूनिवर्सिटी का, मैं कह रहा हूँ चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, कोई भी एग्जामिनर क्वेश्चंस को, लॉन्ग क्वेश्चंस को सारा नहीं पढ़ता, वो केवल प्रेजेंटेशन देखता है, स्टार्टिंग देखता है, बीच में जो हेडिंग्स आपने डाले हैं वो पढ़ लेता है। ये इतना सही है आपका तो आपको नंबर मिल जाए, फुल नहीं मिलते लेकिन हाँ जो परसेंटेज होती है 65 75 देना ही है, वो मिल जाता है। ये चीज़ मेक श्योर होना चाहिए। रट्टाफिकेशन बिल्कुल नहीं करना क्योंकि एक दिन में क्या ही कर पाओगे, दो चार क्वेश्चन कर लोगे, exam में नहीं आए सिर पकड़ के बैठ जाओगे, गलती मत करना।
Keep good presentation on exam copy, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। Exam में आपको प्रेजेंटेशन पे ही मेन ध्यान रखना है। एक एग्जामिनर जब कॉपी चेक करता है तो वह पहला पन्ना खोलते ही जज कर लेता है कि ये स्टूडेंट कैसा है, पढ़ाई में कैसा होगा। अब आप कहोगे ये कैसे? अगर आपका पहला क्वेश्चन अच्छे से अच्छे से आपने किया हुआ है, वेल प्रेजेंट है, पहला क्वेश्चन हमेशा वो करना चाहिए जो हमें बढ़िया आता हो, उसको ही करो, चाहे वो भले आखिरी क्वेश्चन उसको ही पहले पे कर दो, इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा। प्रेजेंटेशन में क्या क्या चीज़ें आती हैं, आपने मल्टी कलर का यूज़ किया हुआ है, ऐसा नहीं कि कलरफुल, दो तीन कलर का यूज़ किया हुआ है हेडिंग्स के लिए, साथ में आपने डायग्राम्स बनाए हुए हैं, राइटिंग आपकी ठीक है, हेडिंग्स को आप हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखें, इतना आपने किया हुआ है, या न्यूमेरिकल किया है तो परफेक्ट सोल्व किया हुआ है, तो बस एग्जामिनर समझ जाता है तो बढ़िया बच्चा बढ़िया है। फिर वो उसी लेवल पे ही ढीला हाथ रख के कॉपी चेक करेगा, जिसका आपको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन अगर आपने पहले ही पेज पे कटिंग कर दी, गलत कर दिया, अच्छा प्रेजेंट नहीं किया, वो समझ जाएगा यार ये तो ऐसा ही है। फिर चाहे बाद में आपने कितना ही अच्छा काम किया हो, वो आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। इस बात को बता रहा हूँ पक्का, कोई डिनाई करे कुछ भी करे, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। डोंट लेफ्ट एनी क्वेश्चन. तो सिंपल सी बात यह है, जैसे कि मैंने कहा आपको कि आप रीडिंग करो बस, सब्जेक्ट जो भी आपके सब्जेक्ट, मान लीजिए क्वेश्चन बैंक में तीस क्वेश्चन है लॉन्ग, चालीस क्वेश्चन है, कितना टाइम लगेगा रीडिंग करने में? तीन तीन बार रीडिंग करनी है, इजीली कर लोगे। उसके बाद जब आपके पास टाइम बचे तो थोड़ा बहुत शॉर्ट पढ़ लो, एमसीक्यूज वगैरह है तो वो देख लो। Exam में सब कुछ अटेम्प्ट करके आओ, छोड़ के नहीं आना कुछ भी। मान लीजिए आपसे मैनेजमेंट के ऊपर कुछ पूछा, लेकिन आपको जो पूछा वो तो पता नहीं, लेकिन मैनेजमेंट क्या है ये पता है, डिफाइन करके आओ, स्टार्टिंग तो कर दो, कुछ तो लिख के आओगे ना, रिलेटेड टू द सब्जेक्ट तो लिख रहे हो ना, मार्क्स मिलेंगे, पास होने लायक मिल ही जाएंगे। यूनिवर्सिटी में ये अच्छी बात होती है, अटेम्प्टिंग के भी मार्क्स मिलते हैं। तो यही चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, अपना मोटिवेशन लेवल हाई रखो, अपने आप को नीचे मत गिराओ, सोचो मत कि मैं फेल हो जाऊंगा, पॉजिटिव सोच के साथ रीडिंग करो, सारा टाइम करके आओ, प्रेजेंटेशन अच्छी करो, अच्छे नंबर आपके आ जाएंगे एक दिन की तैयारी में भी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और वीडियो को शेयर करना ताकि सब लोगों को फायदा हो, और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी मोर अपडेट्स के लिए और करियर गाइडेंस के लिए, क्योंकि यहाँ पे आपको exam गाइडेंस, करियर गाइडेंस, जो कुछ मेरे पास है पिछले बारह तेरह साल से जो मैंने कमाया है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। जय हिंद दोस्तों।